अपने स्वागत करिये छे भार्दिय जनता पार्डी ना जीतना संकल्पने चरीता अर्थ करवा मटे जे कटीबद्द छे तेवा आपना गुज्रात राज्य ना भारती जनता पार्टी ना प्रमुख नवस्तारी ना लोग प्रिय सांसद एवा मान्य शीशी आर पार्टेश साहिब ने आसाथेज स्वागत ना शब्द सुमन मांडे आमंत्रित करूछू बारात माता की बनने हाथ उचा करीने वंदे जैश्यराम अधेशना एक सोने चालीस करोड लोकों ना सपनों ने साकार करवा माटे संकल्प बद्द एवा आपना सवना लादिला आधानिये प्रदान मंत्रिस्टी नरेंद्र मोधी साहिब आधानिये डायस अने आलाग अलाग विस्तार माती अहीं पतारेला सोव आगेवान भाईयों ने बेनों हूँ आप तोनों आजने आस्तबा मा सागत करूछू आपने सुरक्षित करा माटे जरोरी युद्ध ना विमानों होई हेलिकोप्टर होई टैंक होई तमाम वस्तो अपना देश मा बने एना माटे मोधी साहिब नों आगरा अतों अने एना कारणे आपना देश ना इवानोंने रोज गाही तो मनेड पन युद्ध ना समय बीजा देशों उपर आपने आदार राकिये अने त्यारे जो आपने पूर्ता सस्त्रों के दारुगोडों ना माडे ता आपना देश मुश्केली मावे एना माटे मोधी साहिब आ अपना देश माँ आपने वाज करता हुए चे त्यारे आपना विस्तानी अन्दर वी स्वस्ती जे सिवील होस्पेटरल ना प्रस्ना अतो आपना आदार ने मुक्यमंति सी भुपेंडबाई पटेल ये मुश्केली माई पूर्ण ना थायो चे आपतोंने जे कॉंप्लेक्सी जरूती स्पोर्स कॉंप्लेक्सी जरूरती ए सपनु पन ए अपेक्चा पन आपने पूर्ण तैई छे अन्ने आदर ने मुधी साहिब न जे नल से जल एना माटे योजनानो लाब आपतोंने सोटका मले चे आपने आदर ने प्रदान मंत्र स्पोर्ण मोधी साहिब ने आपने आजे स्थांबडिये एद वास्ताते आपतोंने फरिती आपना स्वागर्स्ताते मारी वास्ते वीरा माँ पुछू जाहे जे गरी गुद्रात भारत माता कीजे खुब खुब आभार मानने शिसियार बाटी साहिब अखंड भारत ना शिल्पी सर्दार साहिब नियाओ गौरान विद भुमी पर विक्सित भारत ना स्वापन दरस्टा अने विकास पुरूष मानने वड़ा बदान शिनारेंद्र भाय मोदी वंदन अभी नंदन साथे उ भारत माता की भारत माता की भारत माता की आजे नाना ना टाबरियाओने खोटना लेन उभागरेल बेशाडो चोकराओन एरान ना करो भाई बालको नेरान ना करो एमने सांती रिवदू हमबलवादो जोवादो भारत माता की भारत माता की आजे ना गुजरात मा गणा वर्षो सुजी या मुख्यमंत्री तरीके आपनी सेवा करतो रहो ये पहला पार्ण पार्टी ना संगधन काम माते गुजरात मा अनेक वर्षो सुदी काम करतो रहो मैं गुजरात मा चुटनियों लड़ावी पन खरी अन्य चुटनियों लड़ी पन खरी सभावो पन करी ने रेली पन करी परन्तों आजे मारे केवू पड़ से के आपने त्या गुजरात मा बपरे अग्यार बारवा ग्या पहला जो कोई सभा कर भी हो इने तो लोड़ाना चना चाबा पड़े बदा यहम के गहां जे जड़ा ठंडग था है तैर राग्यों ने मारा माटे आजे अचरत चे आणन्दू आप विराट केसरिया सागर मने लागे चे आणन्दे आजे बत्याज रेकोड तोड़े चे अन्या चूटणी माँ पार्ण आणन्दने खेडा बत्याज रेकोड तोड़े 2004 माँ आपे सववे मने देशनी सेवा करमा माटे मोकले अन्या तमे जे मने सिक्षन आपिऊ तमे मने जे गड़तर करियो सर्दार साहेमनी आप भूमी माती मुझे सिख्यो कि ये बदु आजे मने देशनी सेवा करती लेखे लागे जे काम है आवाई छे आपने त्यार गुजरात मां काम करता था त्यार आपनों गुजरातनों एक मंत्र हतो के भारतना विकास माटे गुजरातनों विकास आपने उक केरें होता केता के देश तुझे था वो ये था हमारा गुजरात तुझा ये उन्होता केता आपने हम्मेशा केता था भारतना विकास माटे गुजरातनों विकास अन्य हवे जारे आपे मने देशनु काम स्वपनु छे त्यारे मारू एकज सपनु छे के बेजार सुड़तालीस माँ जारे भारतनी आजादीना सोवर्थाए त्यारे आपनु हिंदुस्तान विक्सित भारत हवु जोईए अन्य आपनु गुजरात पन विक्सित भारत हवु जोई है अन्य विक्सित नों मतलब सुँ छे ये आनन खेडार बड़ानना हम जावु पड़े कान यमने आखी दुनिया जोईली जे सम्रुत्त दुनिया केवी वह यमने खबार छे प्रगती केवी वह यमने जोई छे अन्य हमना कुटिम्बजोनों आजे पन दुनिया ना सम्रुत्त देशों मरे छे आपड़े एवू बना वनुझे अन्य एनना माटे एनना माटे मारी पले पल आपना माटे मारी पले पल देशना माटे अटले मैं देशने गयरंटी आपी जे 24 by 7 for 2047 अन्य आ महान काम माटे 140 करोर देशवास्यों ना सपना पूरा करवा माटे मने आपना आशिरवाज जोई है मने सरदार साहेमली भूमी ना आशिरवाज जोई है आखा देशमाती आशिरवाज मले पन जारे सरदार साहेमली भूमी ना आशिरवाज मले ने तेने चार चांद लागी जाए अने इतला माटे हुँ आजे गुजरातनी धरती पासे आशिरवाज मागवा माटे आयो शोई अही अमारी ओडखानमा केवामा आयो कि अबे पीम साहे बोल से क्यों हम अत्रू लागे आम आपना कानमा सब्दो ना गुजे आम आपना केए प्रियम साहे जोई पड़ कोन अने हम कही काई नारेंद्र भाई ओ आपना दरेदर भाई एनी जे बजाचे भाई ये पी एम साहिपा डोव होए अन्ने जारे खेर आईए अन्न करना स्वजनो आपना दरेदर भाई केम जो अन्ने मंडे तो कोई पन दर भुजरातो भाई मले अन्न सीजो आपना दरेदर भाई हेलो सब्जी जो दुनिया ना कोई पन देशमा जाऊ येल एका तो बढ़े पर भाईयो बहनो तमारो आप्रेम तमार आशिरवाद एक खटे कर मारा जीवन नी मोटी मूडी इछे भाईयो और बहनो देश ने साट साल तक कॉंग्रेस का राज देखा है और देश ने दस साल भाजपा का सेवा काल भी देखा है वो शाथन काल था ये सेवा काल है कॉंग्रेस के साट साल के सासन में करीब साट प्रतिशत ग्रामिन आबादी के पास टॉयलेट नहीं था, सौचाल नहीं था इस साट साल के बाद दस साल में भाजपा सरकार ने इस देश में साट प्रतिशत टॉयलेट बना दिये साट साल में कॉंग्रेस देश में सिर्फ तीन करोड ग्रामिन गरों तक ही नल से जलकी सुविदा पहुचा पाई क्याने कि 20 प्रतिशत भी नहीं 20 प्रतिशत से भी कम घरों में वो नल से जल पहुचा पाई दस साल में ही नल से जल पहुचने वाले गरों की संक्या आज 14 करोड गर हो गई है यानि 75 प्रतिशत घरों में नल से जल पहुचा है शाट साल मेरे दस साल आप देखिये कितना बड़ा फर्क है साट सान में कॉंग्रेस ने क्या किया बैंकों का राष्ट्रिय करन किया बैंकों पर कब्जा कर लिया और ये कहा कि बैंक गरीबों के लिए होनी चाहिए इसलिए राष्ट्रिकरन आज फिती ये है कि बैंकों का राष्ट्रिय करन गरीबों के नाम पर करने के बावजुद भी कॉंग्रेस सरकार साट साल में करोडों गरीबों के बैंक खाते नहीं खोल पाई मोदी ने दस साल में पच्चास करोड से जादा जनदन बैंक खाते खोले जीरो बैलेंस से खोलने का निर्णे किया जो बैंक के दरवाजे तक गरीब देख नहीं सकता था आज गरीब बैंक में जा करके हाथ मार करके उसके साथ कारोबार करने लगा है साथियों 2014 में जब आपने आपके इस बेटे को गुजरात से दिल्ली भेज करके देश की सेवा करने का आदेश दिया उस समय बड़े विद्वान अर्थोशास्त्री देश के प्रदानमत्री थे उनके बाद मुझे मोका मिला जब उन्होंने छोड़ा था तब देश दुनिया में 11 नंबर की इकामी नामी थी 11 नंबर हमारा नंबर 11 पर था दस साल में गुजराती ने एक चाय वाले ने देश की एकोनमी को ग्यारा नंबर से पांच नंबर पर पहुचा दिया कॉंग्रेस के चलते दसों कतकों तक देश के संविधान के साथ भांती भांती के खिलवाड हुए है आप चौक जाएंगे भाईयो बेहनों सरदार साब जल्दी चले गए उसके कारां देश को बहुत नुक्षान हुआ है और मेरे मन में कथक है कि सरदार साब के सपने भी पूरे करने की कोशिश करो देश आपको पता है भाई कि कॉंग्रेस के साजा दे माथे पर समिधान रख करके नाच रहे हैं आज पर देखा होगा आपने लेकिन जरा कॉंग्रेस मुझे जबाब दे जिस समिधान को आज माथे पर रख करके नाच रहे हो कि आज देश में 75 साल तक 75 साल तक हिंदुस्तान के सभी हिस्सों पर ये सम्विधान लागू नहीं होता था मोदी के आने के पहले इस देश में दो सम्विधान चलते थे दो जन्डे चलते थे दो प्रधान मंत्री थे ये सम्विधान माथे पर लेकर के नाचने वाले साजादे आपकी पार्टी कॉंग्रेस ने आपके परिवार जनों ने देश में सम्विधान लागू नहीं होने दिया था कश्मीर में हिंदुस्तान का सम्विधान लागू नहीं होता था धारा 370 दिवार बन के बैठी थी यह सरदार पटेल की भूमी से आये हुए बेटे ने उस 370 को भी जमिन दोस कर दिया और सरदार साब को सबसे बड़ी स्रद्धांजली मैंने दी है मैंने सिरफ स्टेची अफिनिटी दुनिया का सबसे बड़ा स्टेची बना कर सरदार साब को अंजली दी है इतना ही नहीं मैंने कश्मीर को कश्मीर में तिरंगा जंडा फैरा कर कश्मीर में सम्मिदान लागू कर कश्मीर में 370 हटा कर सरदार साब के सपने को पूरा किया है साथ्यों जितने साल हमारे देश में कॉंग्रेस सरकार रही एक बड़ा हौवा था आए दिन जब भी हो पाकिस्तान जब भी हो पाकिस्तान जब भी हो पाकिस्तान और देखिए यह पाकिस्तान के आतं का टायर पंक्चर हो गया है जो देश कभी आतं की एक्सपोर्ट करता था वो आटे के इंपोर्ट के लिए दर दर भटक रहा है जिसके हाथ में कभी बम गोला था उसके हाथ में आज बीख का कटो रहा है कॉंग्रेस की कमजोर सरकार आतं के आकाओं को डोजियर देती थी डोजियर का मतलिब है फाइल पे सारी जानकारिया इकटे करकरके वो देते थे कि तुम्हारे लोग आये थे ये उनकी फोटू है यहाँ बम फोड़ के चले गए तुम्हारे लोग आये थे इतने लोगों को मार करके चले गए तुम्हारे वो लोग आये थे डोजियर देते थे डोजियर और फिर देश को बताते थे हमने पाकिस्तान को डोजियर दे दिय और मोदी की मजबूत सरकार देखिए डोजेर बोजेर में टाइम खराब नहीं करते हैं आतंकियों को घर में गुश कर मारते हैं और साथियों संयोग देखिए आज जब भारत में कॉंग्रेस कमजोर हो रही है याने सुक्ष्म दर्शक यंत्र लेकर के भी कॉंग्रेस को ढूनना मुझकी लो रहा है लेकिन मज़ा यह है कि यहाँ कॉंग्रेस मर रही है और वहाँ पाकिस्तान रो रहा है आपको पता चला होगा कॉंग्रेस के लिए अब पाकिस्तानी नेता दुआ कर रहे हैं सहजादे को पधान मंत्री बनाने के लिए पाकिस्तान उतावला है आपने कल देखा होगा और हम तो जानते ही है कॉंग्रेस तो पाकिस्तान की मुरी दी है पाकिस्तान और कॉंग्रेस की यह पांटर से अब पूरी तरह एक्सपोज हो गई है बायू और भेनों देश के दुश्मनों को आज भारत में मजबुत सरकार नहीं चाहिए उनको कमजोर सरकार चाहिए और ऐसी कमजोर सरकार जो मुंबई में 26 ग्यारा को आतंकी के हमले के समय जीन है बैसी कमजोर डोजियर बेगित बेजने वाली है देश के दुश्मनों को बैसी ही करप सरकार चाहिए जो 2014 से पहले थी देश के दुश्मनों को बैसी ही अस्तीर सरकार चाहिए जो 2014 से पहले देश में थी मोदी की मजबुत सरकार न जुकती है और नहीं रुकती है और तभी आज दुनिया कह रही है दुनिया के विकास को भारत ही गती दे सकता है भारत पुरी दुनिया के लिए ब्राइट स्पोर्ट है दुनिया में जगड़े होते हैं तो भारत को विश्व बंधु के तौर पर जगड़ा सुल जाने वाले देश के तौर पर देखा जाता है कहीं युद्ध होता है अभी आपने देखा होगा रशिया और उक्रेन के बीट लड़ाई चल रही थे दुनिया के अनेक देशों के लोग वहां फसे हुए थे वो वहां से बाहर निकलना चाहते थे और वहां एक ही पास्पोर्ट चलता था दुनिया के किसी भी देश के नागरी को वह बम गोले के बीच से निकलना हो युक्रेन में से तो यह की पास्पोर्ट चलता था और वो पास्पोर्ट था मेरे देश का तिरंगा जंडा पाकिस्तान के लोग भी तिरंगा जंडा दिखाते थे तो वहां की सेना जाने देती थी आपने उकरेन में देखा है युद्ध के समय जो बच्चे से बहां सबने मैसूस किया भारत के तरंगे की ताकत क्या बढ़ी है भारत आप में से तो आई दिन लोग विदेश जाते आपने देखा होगा आज इंदुस्तान के पास्पोर्ट की ताकत क्या है यह होती है देश की साग मुझे बताइए मेरे आणन खेडा के भाई भैन क्या आपको देश की यह मजबूती ख़वर मिलती है गर्व होता है कि नहीं होता है दुनिया गर्व करती है तो आपको गर्व होता है कि नहीं है आपका माथा उंचा होता है कि नहीं होता है लेकिन यह कॉंग्रेस वह क्या कर रहे गया कॉंग्रेस रफ रोती बैठती है और मोदी को गाली दो डिक्षिनेरी खोच गोरते रोज नहीं गाली निकालते हैं रोज नहीं गाली निकालते हैं और कॉंग्रेस आज मोदी देश को एक करने के सर्दार के सपने को फक्ता कर रहा है कंग्रेस देश को बाटने में जुटी है कॉंग्रेस समाज में लड़ाई जगड़ा कराना चाहती हैं भाई और भेनों आज कल पूरे देश में एक बहुत बड़ी चर्चा चल रही है लोग पूछ रहे हैं कि आखिर कॉंग्रेस इतनी बौखला क्यों गई है कॉंग्रेस इतनी संतुलन क्यों खोड़ बैटी है भाईयों बहनों कॉंग्रेस आज फेक फैक्टरी याने फरजी मालकी फैक्टरी बन गई है महबत के दुकान बोलकर कॉंग्रेस जूट का सामान क्यों बेचने लगी है आपने देखा होगा जब कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो आया तो मैंने पहले ही बयान दिया था कुसी दिन मैंने कहा था कि कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर मुस्लिम लिग की छाप है कॉंग्रेस इतनी हतास और निराश है कि अपनी सिती बचाने के लिए उसने अपने आपको मुस्लिम लिग को समर्पित कर दिया है और इसका कारण है लगातार कॉंग्रेस का जो जनादार खिसकता जा रहा है साट साल तक कॉंग्रेस ने जिन की परवा नहीं की अब वो कॉंग्रेस की परवा नहीं करते हैं इसलिए एक कॉंग्रेस वाले चितकते गए हैं लोगों परशान हो गए हैं और जो गरीब आख बंद करके आधी रोटी खाएंगे इंजरा को लाएंगे जो नारा देते थे ना वो सारे के सारे कॉंग्रेस को छोड़ चुके हैं क्योंकि मोदी ने गरीब कल्यान का इमानदार इसे काम किया पचीश करोड गरीबों को गरीबे से बाहर निकाला गरीबों को गर दिया गरीबों को बैंक का खाता दिया गरीबों को रोजगार का उसर दिये आज और दीके बात कॉंग्रेस ने गरीबों को अपना चुनाव का एजंडा बनाया, हर चुनाव में नेरु के जमाने से मनमोन सिंगी सरकार तक कॉंग्रेस की रिमोर्ट सरकार चलते थी, इस परिवार ने हर चुनाव के पुराने रेकॉर्ड निकाल लीजिए, वो हर सभा मे एक ही मंत्र बोलते थी गरीव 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 उस जल को अपने आँखों पर चड़ाने लगा, मोधी जब गरीबों के आँसू पोंच ले लगा, मोधी जब गरीबों के सपनों को संकल्प में बदलने लगा, मोधी जब गरीबों के नवजबानों के लिए अउसर देना लगा, तो गरीबों ने कॉंग्रेस के चरीतर को जा दिया अब कॉंग्रेस निरास्रीत हो गई है आज जब गरीब को पक्का घर मिलाए और जब पक्का घर मिलता है न गरीब को तो चार दिवारे नहीं मिलता है मोदी जब गरीब को पक्का घर देता है तब शिर्फ चार दिवारे नहीं देता है तब एक नया जीवन देता है जब मोदी गरीब को घर देता है तब उसके अर्मान जगा देता है जब मोदी गरीब को घर देता है तब उसके सपनों को नया आसियाना देता है जब मोदी गरीब को घर देता है तब उसके सपनों को नहीं उडान देता है उनके अवसरों के लिए नहीं उचाई देता है और तब जाकर के पीडियों के बाद एक गरीब अपना ठिकाना प्रा उस एड्रेस पर मोदी का नाम लिख दिया है दोस्तों साथ्यों साई कॉंग्रेस ने सी स्टी ओबी सी उनको भी अंदरे बेर रखा उनके साथ विश्वाद गात किया कॉंग्रेस ने कभी ऐसी स्टी के परवा नहीं की नब्बे के दसक से पहले से कॉंग्रेस ओबी सी आरक्षन याने जिसको अपने गुजरात में बक्षी पंच के लिए ओबी सी के लिए हर प्रस्ताओं को ठुकरा दिया परवा नहीं की बोले यह तो ऐसे ही है यह जीने के लिए पैदा हुई है बरसों से यह हमारा बक्षी पंच के लोग हमारा OBC कहता था कि OBC कमिशन को यह बक्षी पंच आयोग को सम्वेधानिक दरजा मिले कॉंग्रेस ने उनकी नहीं सुनी OBC के लिए एक के बाद एक काम जब 2014 में आपका बेटा दिल्ली गाया ना तब जाकर के शुरू हुआ और नतीजा यह हुआ कि OBC यह हमारे बक्षी पंच लोग के लोग कॉंग्रेस से दूर भाग गए पहचान गए कॉंग्रेस को और बहुत बड़ी मात्रा में SC, ST, OBC वे आज भारती जनता पार्टी के बहुत बड़ी ताकत बन गया साथ यह कॉंग्रेस ने कभी समझाई नहीं कि हमारे देश में आदिवासी समाज भी है इतने साल तक कॉंग्रेस ने आदिवास्यों के लिए अलग मंत्राले तक नहीं बनाया बीजेपी सरकार ने आदिवास्यों के लिए अलग मंत्राले अलग बजेट बनाया उन्होंने उपेक्षा करते रहे आदिवासी समुकी जो उपेक्षा वो करते रहे गणगोर उन्होंने उपेक्षा के और उनको एक हाश्य में रखा उन्होंने भी कॉंग्रेस को किनारा कर दिया आज देर में मैं आधिवासी बहुल्यक्षेत्रों से भी कॉंग्रेस या तो गायव हो चुकी है या तो दीसरे तीसरे नंबर पे कहीं इंतजार करती खड़ी है कॉंग्रेस इन से इन लोगों ने कॉंग्रेस के छोटकारा ले लिया आज बीजेपी के MLA, MP की अक्संक्या सबसे जादा बीजेपी की SC, ST, OBC है आज मेरे मंत्री परिशद में साट प्रतिसत से जादा SC, ST, OBC समुदाई के लोग है और इसलिए कॉंग्रेस को लगता है सब कुछ लूट गया अब आने वाले सो साल तक कही कोई किनारा नजर नहीं आ रहा है और इसलिए आज कॉंग्रेस गरीब को नफरत कने लगी है आज SC, ST, OBC इनको नफरत कने लगते हैं और ये बात कॉंग्रेस को बदात नहीं हो रही है बहुत नाराज है उनकी वोट बैंक चली गई है और इसलिए हम नई साजी से रची है अब सब जानते हैं कि दसकों से कॉंग्रेस का सबसे बड़ा वोट बैंक माइनोरिटी का रहा है और उसमें भी मुसल्मान इस वोट बैंक ओड़ों ने बहुत पाला पोसा है बहुत खादियदारी किये बीतने दसकों बग्षेत्री दलों ने कॉंग्रेस के वोट बैंक में भी सेंद मारी कर दें जो प्रादेशिक परक्स है ना उन्होंने उसमें से उनको पता जड़ गया है कि कॉंग्रेस को मारने का यही तरीका है तो जो प्रादेशिक प्रक्स पैदा हुए उसमें से बहुत सारे उन्होंने कॉंग्रेस को जो इम मॉनोपॉलित माइनोरिटी की उस पर भी डाका डाल दिया इसलिए अब कॉंग्रेस नई नीती रण नीत कॉंग्रेस में वहां माइनोरिटी के वाड़ बैंक को साथ रखने के लिए तुष्टी करण में और तेजी से आगे बढ़ रही है कॉंग्रेस ने अल्प्रस अंग्रेकों को अपने साथ रखने के लिए OBC और दलीतों के आरक्षण का कोटा मुसल्मानों को देना ताय किया इसके लिए कॉंग्रेस पार्टी सम्विधान बदलना चाहती है कॉंग्रेस चाहती है कि SC, ST, OBC के हलका उनके हका जो आरक्षण है वो अपने खास वोट बैंक को दे सके कॉंग्रेस की साजिस के बारे में पहले ना कॉंग्रेस के दरबारी कुछ कहते थे और ना ही उनके लोग 24 के चुनाओं में मोदी ने कॉंग्रेस की ये सारी साजिस देश के सामने रख दी है इसलिए कॉंग्रेस और उसके दरबारी मोदी से इतना गुस्से में है ये चाहे जितना भी गुशा कर ले मोदी आज पुरे देश को ये गारंटी दे रहा है कि STE, SC, OBC और सामान नेवर के जो गरीब लोग है उनका जो आरक्षन है जो सम्विधान के तहत मिला हुआ है बाबा साब आम बेड करके द्वारा मिला हुआ है बारत की संसत ने दिया हुआ है ये बीजेपी की गारंटी है ये मोदी की गारंटी है ये बीजेपी सरकार की गारंटी है कि धर्म के आधार पर किसी को भी SC, SD, OBC और जनरल के अरक्षन में ते रती भर भी हात नहीं लगाए दिया जाएगा मैं जरा आज सरदार साब की भूमी से ये साही परिवार को चनोती देता हूँ मैं उनकी पूरी एकोसिस्टिम को चनोती देता हूँ मैं उनकी पूरी एकोसिस्टिम को चुनोती देता हूँ और मेरी तीन चुनोतिया है और मैं मिडिया को भी चुनोती देता हूँ जिन सब्दों में मैं कह रहा हूँ उस सब्दों में छाप करके दिखाईए उनको लगता है कि मोदी ने बात छाप दी तीवी में दिखा दी, तो शायद कॉंग्रेस कहीं की नहीं रहेगी, मेरी तीन चुनोतियां है, कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के पूरे इकोसिस्टिम को, पहली चुनोति, कॉंग्रेस और उनके चटे बटे, देश को लिखित में गारंटी दें, कि वो सम्विधान बदलकर, धर्म के आधार पर, मुसलमानों को आरक्षन नहीं देंगी, देश को बाटने का काम नहीं करेगी, मेरी दूसरी चुनोति है, कॉंग्रेस देश को लिखित में दे, कि वो स्थी, स्थी, ओबिसी को मिलने वाले आरक्षन में सैंद मारी नहीं करेगी, उनका अधिकार नहीं छिनेगी, डाका नहीं डालेगी, मेरी तीसरी चुनोति है, कॉंग्रेस देश को लिखित में गारंटी दे, कि जिन जिन राज्यों में कॉंग्रेस की और उसके साथियों की सरकार है, वो कभी भी वोट बैंक की गंदी राजरिती नहीं करेंगे, वो बैक डूर से ओबिसी का कोटा काट कर मुसल्मानों को आरक्षन नहीं देंगी, ये मेरी तिन चुनोतिया है, साजादे, हिम्मद होता आजाओ, संविधान को माथे पर लेकर के नाचने से बात नहीं बनती है, संविधान के लिए जीना, संविधान के लिए मरना, ये सिखना है तुम मोदी के पाथ आओ, मैं जानता हूँ, कॉंग्रेस मेरी ये चुनोतिया नहीं स्विकार करेगी, क्योंकि इसकी नियत में खोट है, साथियों, भारतिये जनता पार्टी ने पहले भी कहा है, आज भी कहा है, देश की एकता और खंडा अत्ता के लिए, देश के सर्वांगिण विकास के लिए, हमारे SC, ST समुदाय, हमारे OBC समुदाय, हमारे जन्दरल समुदाय के गरिब भर्ग, उनको जो अधिकार मिले हैं, उन अधिकारों को न कभी हम हाठ लगाएंगे, और नहीं हम किसी को हाठ लगाने देंगे, साथियों, इंडी गडबंदन की एक और रन दिती, कि पोल उसके ही नेताने देश के सामने खोल दिये, अब इंडी गरबंदन ने मुसलमानों से वोट जिहाद करने को कहा है अब बताईए हमने लव जिहाद सुना था लेंड जिहाद सुना था और वोट जिहाद और वो भी पड़े लिके मुसलमान के परिवार से बात आई है सामवान या मदरेशा से निकले हुए किसी बच्चे ने नहीं कहा है Highly qualified family और Congress के वरिष्ट पत पर बैठे हुए परिवार यह मुसल्मान परिवार ने कहा है नारा दिया है वोट जिहाद करो आप जैनते हैं न जिहाद का मतलब क्या होता है जिहाद किसके खिलाप किया जाता है इंडी गडबंद का साब कहना है कि सारे मुसल्मानों को एक जुट होकर बोड देना चाहिए इंडी गडबंद ने लोकतंत्र के उत्सव में बोड जिहाद की बात करके लोकतंत्र का भी अपमान किया है सम्विधान का भी अप्मान किया है और कॉंग्रेस के एक नेक विनेता ने अभी तक इसका विरोध नहीं किया है मौक मौक सम्मति देजी है यह बोर्ट जिहाद की बाद भी कॉंग्रेस की तुष्टी करण की नीती को ही आगे बढ़ाती है एक तरफ इंडी गडबंदन स्टी, स्टी, ओबीसी सब्समाने वर को मांटने में जुटा है और दूसरी तरफ बोर्ट जिहाद का नारा लगा रहा है आज समख सकते हैं कि इंडी गडबंदन के इरादे कितने खतरनाथ है साथियो मैं बहुत लंबा बोल गया बाए मारे आजे चार सभाव केरिने रात्रेक कलकत्ता पहुचवानू जे आहिती सुरेन्नगर, जुनागर, जामनगर ने त्यादी कलकत्ता आटलू पूर्टू जे ने अबे विजय पाक को ने बदुमा बदू मत्दान धसे ने मत्दान ना जुना रेकोड तोड़ी सु जम्मे तचली गर्मी वय तोए तोड़ी सु साथ मै, साथ मै, साथ मी मे, अवे पांच दड़ा बाकी रहा जाने बाए बाए पांच दड़ा तो फुरी ताकार लगाई उपड़े हों समाज ना बद्जा वर्गोने जुड़े लई जे आपने आ वक्ते गुजरात माती बदी लोगसमानी सीचो तो मुकलवानी चे अने मने खातरी छे कि तमारों दिकरों त्यां बेटों होए अने तमे कमण ना चड़ावे उबने काई अने मने तो कोई ये कई उस है बुजरात मातों तो तुमें प्रचार माटी ना आव पर हुँँ प्रचार करवा आयोत नती उतो तमारा दर्षर करवा आयोत जुँ तमारा अथिरवार लेवा आयोत अने तमारा बताना उत्षा आजोवन मने उर्ध्या मले एतला माटायोत आयोत जुझे पण आपने बद्धा पोलिंग बूद जीत वाजे बाई जीती जुँँ अल मारो तो अगर चे के सबार मा दरेक पन्ना प्रमो पचीस पचीस तीस तीस वोटर नू थाडी वगारता वगारता गीद गाता गाता लोग चाहे नू उत्सव मनावता मनावता वोट अपपा जाए लोग चाहे नू उत्सव हो जुई है खाली पोलिंग बूद पांसे भुग्या ना गया यह उनाई आखा पोलिंग बूद ना बदा गरो मा उत्सव नू वातावर हो बाई लोग चाहे जे अन्ने दिक्रों आपनो त्या बेटो जे बाई तो गुजरात्य तो जवर्दत उत्सव मनावो जुई है गम्मे तेटली गर्मी होई रजावनों डगलू होई हामे तोपान पहलू काम मतदान पचीच जलपान आपना ते आनन माती अमारा साथी बाई मितेश पतेल अने खेडा थी अमारा साथी बाई देवुशे चावण अने खमबात विदान्चवामा बाई चिराग पतेल आमारा तने साथियोंने आप विजयी बनाओ, मारी जादे बोलो भारत माता की, भारत माता की, जै सर्दार, जै सर्दार, जै सर्दार. खूब खूब अभार माननिय, वड़ा प्रदान्शी माननिय, आपना सवना माननिय, नरेद्र भाय मोधी साहिब दो, जै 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 गर्वी गुजराज, जै जै श्री राम, अपकी बार, अपकी बार, वन दे, वन दे, चरोतर नी आ भूमी, आणंदने खेडा नी आ भूमी माती, आजे माननिय, नरेद्र भाय मोधी ने आपने विश्वास आपिये छे, वचन आपिये छे, विजाय भव, विजाय भव, विजाय भव.